बहुत बहुत स्वागत है दर्शकों। वंदेभारत ट्रेन को बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से ज़ोर शोर से प्रचारित किया गया, प्रसारित किया गया हर बार। अभी हाल ही में दक्षिण में जब चुनाव थे दक्षिण भारत में, तब केरल से एक वंदेभारत शुरू की गई और इस ट्रेन की खासियत यही है कि जब इसे शुरू करना होता है तो उसके लिए प्रधानमंत्री जी की ज़रूरत पड़ती है, बिना उनके कोई भी ट्रेन रवाना नहीं होती। यानी कि प्रधानमंत्री अगर उसका उद्घाटन करेंगे, यानी कि मोदी जी उद्घाटन करेंगे, तभी वो ट्रेन आगे बढ़ेगी। बहरहाल अभी कुछ दिन पहले, करीब चार पाँच महीने पहले की बात है, सिर्फ चार महीने पहले की बात है, एक ट्रेन नागपुर से बिलासपुर के लिए वंदेभारत शुरू की गई। बड़े ज़ोर शोर से इसका इवेंट रखा गया और बहुत ही तरीके से उसका उद्घाटन किया गया। उद्घाटन की खासियत ये थी कि जिन जिन स्टेशनों में उसका स्टॉपेज नहीं था, उन स्टेशनों में भी बाकायदे उसे रोका गया और वहाँ पे तमाम बीजेपी कार्यकर्ता और दूसरे भी लोग वहाँ पर उसके स्वागत के लिए तैयार थे और उन्हें उसका स्वागत किया उन्होंने और वो ट्रेन स्पेशली हर स्टेशन पर खड़ी की गई। ये बताया गया कि इस रूट पर वंदेभारत शुरू हुई है। ये वो छोटे-छोटे स्टेशन थे जहाँ पर रोज़ जो है मज़दूर जहाँ से रवाना होते हैं, जहाँ से लोग अपने कामों के लिए जाते हैं, ऐसे छोटे-छोटे स्टेशनों पर जहाँ पर उसे रुकना भी नहीं था, वहाँ भी रोका गया और बाकायदे उसे प्रचारित किया गया, प्रसारित किया गया और उस पर भाषण दिए गए और फिर ये ट्रेन चलने लगी। चलते चलते बाद में कुछ दिनों बाद पता चला कि इस ट्रेन को तो यात्री ही नहीं मिल रहे हैं। वजह यह है कि इस ट्रेन का किराया इतना ज़्यादा है क्योंकि उस रूट पर चलने वाले जो लोग हैं, ज़्यादातर जो लोग आने जाने वाले जो लोग हैं, उन्हें तो पैसेंजर ट्रेन की ज़रूरत थी, उन्हें तो लोकल ट्रेनों की ज़रूरत थी, उन्हें तो जो है ऐसे ट्रेन की ज़रूरत थी जिससे वो रोज़ जो है यहाँ वहाँ आ जा सके, क्योंकि एक्सप्रेस ट्रेन या सुपरफास्ट ट्रेन के जो किराया है उससे कई गुना ज़्यादा वंदेभारत ट्रेन का किराया है। और ये आम आदमी के मध्यम वर्ग हो या उच्च मध्यम वर्ग हो, इसके बस का तो बिल्कुल भी नहीं है। और ट्रेनों से रोज़ आना जाना करने वाले लोग या फिर लंबी दूरी के लिए भी जो आना जाना करने वाले जो लोग हैं, यात्रा करने वाले जो लोग हैं, वो लोग वो नहीं है जो वंदेभारत की जो टिकट है उसे खरीद सके, क्योंकि जो वंदेभारत की टिकट खरीदने की क्षमता रखता है वो वंदेभारत से जाएगा क्यों? उसके लिए तो हवाई जहाज़ है, हवाई जहाज़ की वो टिकट खरीद सकता है, एरोप्लेन की टिकट खरीद के वो जाएगा। तो मामला यह है कि आखिरकार 16 मई को ये ट्रेन बंद कर दी गई। जो नागपुर से बिलासपुर के लिए वंदे भारत शुरू हुई, उस दिन वो ट्रेन चली ही नहीं, बल्कि उस दिन उसके स्थान पर एक जो निजी ट्रेन जिसे तेजस के नाम पे कुछ दिनों पहले शुरू किया गया था, वो ट्रेन चली। जिन लोगों ने वंदे भारत का टिकट कटाया था, उसका रिजर्वेशन कराया था, उन लोगों को तेजस से जाना पड़ा। और तो और इस तेजस ट्रेन में उन्हें जो भोजन दिया गया वो वंदे भारत के लिए तैयार किया गया, उसके लिए किट जो तैयार की गई थी भोजन की, वो थाली यानी कि तेजस में वंदे भारत की थाली परोसी गई। तो ये चित्र था 16 तारीख का। बड़ी बहुत जबर ज़बरदस्त तरीके से इसका रिएक्शन हुआ, पब्लिक खूब हंसती रही। एक तरह से मोदी जी की या मोदी सरकार की किरकिरी होने लगी, सब तरफ लोग हंसने लगे कि आखिर ऐसी ट्रेन शुरू करने की क्या ज़रूरत जिससे कोई जाना ही नहीं चाहता, जिसका कोई टिकट खरीद ही नहीं सकता, और ऐसी ट्रेन शुरू करके सिर्फ वाहवाही जो लूटी गई, खूबसूरत ट्रेन दिखाकर। लेकिन इस जब यात्रियों के जाने आने की बात हुई तो कोई इससे जाने को तैयार ही नहीं, लिहाजा इस ट्रेन को बंद करना पड़ा और रेलवे ने भी बाकायदे ये इस प्रकार का समाचार जारी किया। लेकिन किरकिरी होने के बाद अचानक उन्हें लगा, रेल मंत्री को लगा कि भाई ज़बरदस्त किरकिरी हो रही है, तो फिर घाटे को सहते हुए ये बात कही गई कि नहीं, हमने तो ये ट्रेन बंद की ही नहीं थी, बस इसे मेंटेनेंस के लिए, एक दिन के लिए मेंटेनेंस के लिए भेजा गया था, जबकि बाकायदे अनाउंसमेंट ये हुआ था कि ये ट्रेन बंद की कर दी गई है, इसके जगह पे तेजस जो ट्रेन है वो चलाई जाएगी। उसके बावजूद ये कहा गया कि इसे मेंटेनेंस के लिए भेजा गया था, अब ये ट्रेन वापस फिर से शुरू की जा रही है, यानी कि वंदे भारत वापस फिर से शुरू की जा रही है। कारण यह है कि अभी मोदी जी कुछ दिन बाद एक और ट्रेन को झंडी दिखाने वाले हैं और इस तरह से वो वंदे भारत जहाँ जहाँ इलेक्शन होते हैं उसके पहले जाकर वो वंदे भारत को झंडी दिखाते हैं, वहाँ से रवाना करते हैं। हालांकि उसके लिए कोई यात्री नहीं मिलता, कोई उसके लिए कोई उस पर जाने को तैयार नहीं रहता। कहा बहुत गया कि जो केरल से जो वंदे भारत चली उसमें बहुत सारे लोगों ने एडवांस में टिकट बुक कराए थे, लेकिन वो सारे लोग वो थे जो उस कार्यक्रम में उस कार्यक्रम के लिए विशेष तौर पर वहाँ पर आए थे और बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने ही वो टिकट्स कटाए थे ताकि लगे कि बहुत सारे लोग उससे यात्रा करने वाले हैं। मसला यह है कि जिस जगह पर जाने के लिए अगर आपको सिर्फ पाँच सौ रुपये का खर्चा हो, जो सुपर फास्ट है या फिर एक्सप्रेस है, उससे अगर आप किसी भी बड़े कंपार्टमेंट यानी कि चाहे AC, AC three class, third AC, second AC का अगर जो किराया है वो हज़ार रुपये से कम ही हो, ऐसे में अगर आपसे चौदह सौ रुपये, पंद्रह सौ रुपये या ढाई हज़ार के ऊपर वसूल किया जाए तो आप क्यों घाटे का सौदा करेंगे? और यही कारण है कि उस ट्रेन को यात्री नहीं मिले और ट्रेन बंद करनी पड़ी थी। यह अलग बात है कि किरकिरी होने के बाद उसे फिर से शुरू किया जा रहा है, यानी कि घाटा हो सही, लेकिन मामला तो छवि बनाने का है, मामला तो प्रोजेक्शन का है। तो प्रोजेक्शन कर रहे हैं, प्रोजेक्शन में चाहे जितना खर्चा हो जाए, प्रोजेक्शन चलते रहना चाहिए। घाटा यहाँ पर चलता है लेकिन बाकी जगह पे घाटा नहीं चलता, और यही कारण है कि कर्मचारियों की भर्ती नहीं हो रही। रेलवे का एक और समाचार आपको बताते हैं जिसमें ये लिखा हुआ है कि जो इसका इंफॉर्मेशन सिस्टम है, जो कि आपको सूचनाएं दी जाती है, जो जानकारी आपको दी जाती है, वो जो सिस्टम है, वो जो विभाग है, वो निजी हाथों में बेचा जाएगा, यानी कि वो भी उद्योगपति के हवाले कर दिया जाएगा। जबकि इंफॉर्मेशन यानी कि जानकारी देने वाला, सूचनाएं देने वाला जो विभाग है, वहाँ पर बहुत सारे ऐसे कर्मचारियों को लिया जा सकता है, जैसे कि आकाशवाणी के कर्मचारी जो कि लगातार सूचनाओं के लिए ही काम करते हैं। ऐसे बहुत सारे कैजुअल कर्मी हैं जो अभी भी अपने नियमितीकरण की रास्ता देख रहे हैं, बहुत सालों से लड़ रहे हैं, सरकार उन्हें नियमित नहीं कर रही है। ऐसे बहुत सारे कर्मचारियों को वहाँ पर समायोजित किया जा सकता था, लेकिन कर्मचारियों का टोटा बताकर, कर्मचारियों की कमी बताकर उस विभाग को प्राइवेट हाथों में बेचने की तैयारी कर ली गई है। ये सब तमाम चीज़ें हो रही है। जहाँ पर खर्च होना चाहिए वहाँ पर फ़ायदा देखा जा रहा है, जिसे घाटे में जिसे चलाया जाना चाहिए। रेडियो और आकाशवाणी जैसी जो संस्थाएं हैं, सूचनाओं की जो संस्थाएं हैं, उसमें वहाँ पर फ़ायदा ढूंढा जा रहा है। और जहाँ पर प्रचार प्रसार का मामला है, जहाँ पे जो छवि बनाने की बात है, जहाँ पर वोटों का मसला है, वहाँ पर अंधाधुंध अखबारों में यहाँ वहाँ तमाम विज्ञापनों के लिए जो खर्च किए जा रहे हैं उसका कोई हिसाब किताब नहीं है, क्योंकि उससे वोट मिलते हैं, उससे एक माहौल, एक पोलराइजेशन के लिए माहौल बनता है और वोट में वो तब्दील होते हैं, लोगों को बहकाया जा सकता है, बरगलाया जा सकता है। ऐसी चीज़ों में तमाम जो है ज़बरदस्त तरीके से खर्च हो रहा है, लेकिन यहाँ पर घाटे को देखते हुए वंदे भारत जैसी ट्रेन बंद की गई थी। हालांकि लोगों को ज़रूरत है कि पैसेंजर ट्रेनें शुरू की जाए, जो कि कोविड में, कोविड के बहाने से बहुत सारी पैसेंजर जो ट्रेनें हैं वो बंद कर दी गई है। बहुत सारी जो एक्सप्रेस या सुपरफास्ट ट्रेनें हैं वहाँ के जो जनरल कोच है वो कम कर दिए गए हैं। इतनी भरी गर्मी में भी लोगों को बहुत बुरी तरह से सफ़र करना पड़ रहा है। एक के ऊपर एक लदे हुए लोग जो है जनरल कोचों में जा रहे हैं। जनरल कोच जहाँ पर चार से छः हुआ करते थे वहाँ अब दो रह गए हैं। वहाँ पर जो एसी या स्लीपर कोच बढ़ा दिए गए। ऐसी ऐसी जो चीज़ें हुई हैं उन्हें बदल कर आम लोगों के लिए ट्रेनों को शुरू किया जाना चाहिए था। उसकी जगह पे सरकार ने, मोदी जी ने वंदे भारत जैसी महंगी ट्रेनें शुरू की और खामियाजा उसका ये हुआ, परिणाम उसका ये हुआ कि उसे यात्री नहीं मिले और यात्री नहीं मिलने की वजह से बंद करना पड़ा। अब आपका इस विषय पर क्या कहना है, अपनी प्रतिक्रियाएं आप ज़रूर यहाँ पर कमेंट बॉक्स में दें। साथ ही आपसे हम निवेदन करते हैं कि हमारे वीडियो को थोड़ा सा फॉरवर्ड किया करें, थोड़ा सा शेयर किया करें और लाइक भी किया करें, क्योंकि जो है YouTube हमसे नाराज़ रहता है। ऐसी खबरों को हम दिखाते हैं, मोदी जी के ख़िलाफ़ है, बहुत सारी ऐसी खबरें होती हैं जो सरकारी जो गलत नीतियों के ख़िलाफ़ होती हैं, तो ऐसी खबरों को दिखाने की वजह से वो हमसे नाराज़ होते हैं और वो इस इस प्रकार की वीडियोस को आगे नहीं बढ़ाते हैं। तो हमारा आपका कर्तव्य बन जाता है कि उसको हम आगे बढ़ाएं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, फिर मिलेंगे।